इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके भी यूट्यूब पर ओपन करने के बाद आपको इस तरह का दिखाई दे रहा है there was a problem with network तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों हमारे मोबाइल में हमारा नेट भी ऑन है, उसके बाद भी हमें इस तरह का दिखाई देता है। तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सही कर सकते हैं ये मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो अगर आपको भी यूट्यूब पर इस तरह का दिखाई देता है तो आप क्या कर सकते हैं, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले जाना है अपने मोबाइल का जो प्ले स्टोर है उसको ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार में सर्च करना है यूट्यूब। तो यहाँ पर आपको चेक करना है कि आपका यूट्यूब यहाँ पर अपडेट है। तो यहाँ पर अपडेट आया तो आपको इसको अपडेट करना है। अपडेट होने के बाद दोस्तों आपको इसको ओपन करना है। तो आप जैसे ही ओपन करेंगे दोस्तों तो आपका ये प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। तो ऐसा प्रॉब्लम क्यों आता है कि आपने अगर आपके मोबाइल को रिस्टार्ट किया और कुछ भी किया तब आपको इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है। तो आप अपने मोबाइल को अपडेट करने के बाद इसे रिस्टार्ट वापस से करके चेक कीजिए, आपका प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।